सो मेरे प्यारे बच्चों, इन द प्रीवियस लेक्चर, अ, हम लोगों ने क्या बात करना स्टार्ट करी थी? यस, हम लोगों ने molarity तक की बात कर ली थी। चलिए आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अपडेट मैं आपको और दे दूं। Um, guys, uh, as you all know, जैसे अभी मैंने अनअकैडमी पे ज्वाइन किया है एंड अनअकैडमी पर अभी मेरे दो नए और बड़े इंपॉर्टेंट बैचेस आ रहे हैं। खैर वो बैचेस वैसे तो NTSE Olympiad Foundation students के लिए हैं, यानी जो बच्चा एट, नाइन्थ और टेंथ में है उसके लिए है। अ, लेकिन वो जो बैच है जिसमें एक बैच का नाम है नींव निर्माण, सॉरी उस बैच का नाम है निर्माण, उस बैच के अंदर मैं एक्चुअली Class 11th का टॉपिक पढ़ा रहा हूँ at a very high level, यानी जेई और NEET level. So in case if you want to enrol, आप एनरोल कर सकते हो। दोनों बैचेस की कंप्लीट डिटेल, दोनों बैचेस की लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। मैंने मेरे अनअकैडमी के प्रोफाइल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, एक बार आप ज़रूर चेक कर लेना। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके साथ में कोई एट, नाइन, टेंथ का कोई बच्चा है और वो डिजर्व करता है और, उम, उन्हें मैं क्योंकि नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, तो आप उनको अनअकैडमी का बोल सकते हो, अदरवाइज हम तो यहाँ पर पढ़ ही रहे हैं। चलो तो आगे बढ़ते हैं और आज की क्लास में हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे हमारी अगली कॉन्सेंट्रेशन टर्म जिसका नाम है molality. यानी अगर आप तोतले हो तो आप molarity को कैसे प्रोनाउंस करोगे बताओ? Molarity, molarity, हाँ molarity. तो आप molarity को कैसे प्रोनाउंस करोगे? Molality, है ना। तो मतलब अगर आप तोतले हो तो आपके लिए molality. चलो मजाक की बात अलग है। ये हमारी सेकेंड इंपॉर्टेंट कॉन्सेंट्रेशन टर्म है जिसको हम बोलते हैं molality, denoted by small M. याद रखना molarity को हमने कैपिटल एम से डिनोट किया था। नाउ molality का मतलब क्या होता है, इसका सबसे पहले मैं आपको डेफिनेशन लिख देता हूँ। It is nothing but the number of moles, it is nothing but the number of moles of the solute, number of moles of the solute in 1 kg, in 1 kg solvent. समझ में आई बात? यानी यहां पर आप लोगों को क्या करना है, यहां पर आप लोगों को सॉल्वेंट लेना है। यानी molarity और molality में क्या फर्क है? Molarity के अंदर आप 1 लीटर सॉल्यूशन लेते थे, लेकिन molality के अंदर आप 1 किलो सॉल्वेंट ले रहे हो। दो डिफरेंस है। वहां 1 लीटर होता था, यहाँ 1 किलो है। वहां पर सॉल्यूशन होता था, यहाँ पर सॉल्वेंट है। आप सब लोगों को मालूम है solution is a mixture of solute and solvent, लेकिन यहाँ पर आपको प्योर सॉल्वेंट लेना है और यहाँ पर आपको वैल्यू केजी में दे रखी है। आओ मैं आपको इसका फॉर्मूला बनाना सिखाऊं। So molality is equal to Number of moles किसके, ऑब्वियसली सॉल्यूट के, डिवाइडेड बाय 1 केजी सॉल्वेंट। लेकिन जैसा कि आप लोग सब जानते हो कि हमारे केमिस्ट्री वाले, हमारे एग्जाम वाले इतने सीधे तो है नहीं कि आपको सीधा सीधा सवाल दे देंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को सवाल में हो सकता है कि किसी सब्सटेंस का गिवन मास दे रखा हो, तो गिवन मास अगर आपके पास में होता है तो हम लोग सब जानते हैं moles निकालने का फॉर्मूला होता है एन, यानी कि आपके moles निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, given mass upon molar mass. तो अगर आपको सवाल में किसी सॉल्यूट का गिवन मास दे रखा हो, सॉल्यूट का, हाँ सॉल्वेंट का नहीं, सॉल्यूट का अगर गिवन मास दे रखा हो तो आप मोलर मास तो उसका केमिकल फॉर्मूला देख के निकाल ही सकते हो। तो मैं यहाँ पर नंबर ऑफ moles की जगह ऐसा लिखूंगा, गिवन मास किसका, सॉल्यूट का, अपॉन उसका मॉलिक्यूलर मास इन ग्राम्स या मोलर मास। अच्छा, एक केजी को अगर आपको ग्राम्स में, सॉरी, अगर आपको ग्राम्स में सॉल्वेंट की वैल्यू दे रखी हो, अगर आपको सॉल्वेंट की वैल्यू ग्राम्स में दे रखी हो, लेकिन यहाँ तो रिक्वायरमेंट केजी की है, तो वही जैसे मैंने आपको molarity में करना सिखाया था कि मान लो अगर आपके पास में 500 ग्राम सब्सटेंस है तो आपके पास में कितना किलो होगा ये, आप 500 को 1000 से डिवाइड कर दो तो 0.5 केजी हो जाएगा, क्योंकि हम लोग सब जानते हैं कि 1000 ग्राम होते हैं एक किलो के अंदर। तो जब आपके पास में 500 ग्राम होंगे तो कितने किलो होगा, आपने इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दिया तो 1 इंटू फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाय 1000। तो ये वाला फंडा आपको यूज़ करना है। तो क्यों ना यहाँ पर मैं लिख दूँ given mass of solvent, given mass of solvent in grams, in grams divided by 1000। बस ये आपका फॉर्मूला तैयार हो गया। अब आप यहाँ पर आपका थोड़ा सा मैथ्स लगाओ तो यहाँ पर क्या होगा, 1000 इससे आगे मल्टीप्लीकेशन में चले जाएगा, सो गिवन मास इंटू 1000 हो जाएगा ये, अपॉन ट्यूं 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 मोलर मास, और 1000 के डिवीजन में क्या आ जाएगा, गिवन मास। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना किसका गिवन मास, सॉल्वेंट का, और ये गिवन मास किसका था, सॉल्यूट का। तो ये आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या, आपका फॉर्मूला तैयार हो गया। This is the formula of molality, जिसके ऊपर खासे सवाल करे जाएंगे। चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, एक बेसिक क्वेश्चन करा के थोड़ा कॉन्सेप्ट की तरफ चलता हूँ। जल्दी से इसको नोट डाउन करो molarity को, ठीक है। Done with the formula, done with the formula. चलो अब एक सवाल बनाते हैं, एक बेसिक सा सवाल बनाते हैं। इनफैक्ट कुछ सवाल करवाऊंगा इसके अंदर आपको मैं, ताकि आपको मजा आए कि हाँ सर हमको समझ में आ रहा है। देखो चलो एक क्वेश्चन करो। क्वेश्चन कुछ ऐसा है that you have to find the molality, find molality of a 500 gram solution of a 500 gram solution in which in which 50 grams calcium carbonate is present. अब इस सवाल को आप कैसे सॉल्व करोगे, सोचो, दिमाग लगाओ। सर आपने molarity का फॉर्मूला हमें बनाना सिखाया है। Molality is the given mass of solute, आपके सॉल्यूट का given mass divided by molar mass of the solute into thousand upon given mass of solvent. लेकिन सर यहाँ पर लफड़ा ये है कि आपने हमें कह दिया है कि आपके पास में टोटल सॉल्यूशन 500 ग्राम है। हाँ, मुझे ये क्लियरली दिख रहा है कि कैल्शियम कार्बोनेट मेरे पास में 50 ग्राम है, तो मैं यहाँ पर गिवन मास ऑफ सॉल्यूट लिख लेता हूँ 50 ग्राम, और क्योंकि मेरे पास में सॉल्यूट कैल्शियम कार्बोनेट है, क्या मैं इसका मोलर मास निकाल सकता हूँ? हाँ, मैं इसका मोलर मास निकाल सकता हूँ। कैल्शियम का मास होता है 40, कार्बन का मास होता है 12 और ऑक्सीजन का मास होता है 16, लेकिन ऑक्सीजन आपके पास में 3 है यानी कि 48, तो 48 प्लस 12 60 प्लस 4 100, तो इसका मोलर मास हो गया 100 इज द मोलर मास। लेकिन सर प्रॉब्लम ये है कि मेरे पास में गिवन मास ऑफ सॉल्वेंट नहीं है, है ना, यही लफड़ा आया। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, क्या मैंने आपको ये कभी नहीं सिखाया क्या पिछले लेक्चर में कि सॉल्यूशन हमेशा किससे मिलकर बनता है? सॉल्यूट और सॉल्वेंट से। हाँ सर, ये तो आपने सिखाया था। सॉल्यूशन कितने ग्राम है? सर सॉल्यूशन तो 500 ग्राम है। अच्छा, सॉल्यूट कितने ग्राम है? सर सॉल्यूट 50 ग्राम दे रखा है। ओ अच्छा, तो सॉल्वेंट का अमाउंट मुझे इस तरीके से मिलेगा। ठीक है सर, समझ गए। तो सॉल्वेंट कितना हो गया? 450 ग्राम, ये इधर जाके माइनस हो जाएगा। तो आप क्या फॉर्मूले में वैल्यू रख पाओगे? बिल्कुल सर, फॉर्मूले में वैल्यू रख पाएंगे। Given mass of the solute is 50, molar mass of the solute is 100 into 1000 upon given mass of the solvent is 450। ये दो टाइम ठुचुक हो जाएगा, 0 से 0 ठुचुक, 2 से ये 50 टाइम्स ठुचुक, तो 45, 5 नाइन ज़ा 45, 5 वन ज़ा 10, हाँ, 5 1 0 है ना, तो 10 यानी कि 1.1 will be the molality. क्या ये बात समझ में आ गई? हाँ, वेरी गुड। अच्छा मुझे एक बात बताओ, molarity की यूनिट क्या बनेगी? molarity की यूनिट क्या बनेगी? मैंने आपको molarity का फॉर्मूला क्या सिखाया? Number of moles of solute, तो मोल इन 1 केजी सॉल्वेंट, तो moles per KG will be the unit of molality. तो moles पर केजी, तो यहां पर मुझे यूनिट क्या लिखनी पड़ेगी? 1.1 mole per KG should be the correct answer. और आप इसे ऐसा लिख सकते हैं 1.1 स्मॉल एम। स्मॉल एम का मतलब molarity होता है। या तो आप पूरी यूनिट लिखो या आप स्मॉल एम लिखो। क्या ये बात समझ में आ गई? तो इस प्रकार आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ सकता है।
क्या परेशानी है? इजी सवाल है, कोई दिक्कत कोई परेशानी? आगे बढ़े। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और सिखाऊंगा। आगे बढ़ने से पहले I will teach you one more concept जो कि आपको molarity के सवालों को सॉल्व करने में मदद करने वाला होगा। कैसे? देखो, यूजुअली मेरे प्यारे बच्चों आप molarity सॉल्व कर रहे हो एंड जब कभी भी हम केमिस्ट्री में काम करते हैं हमारा सॉल्यूशन और हमारा सॉल्वेंट लिक्विड स्टेट में होता है <clears throat> और लिक्विड स्टेट की यूनिट हम हमेशा लीटर्स में लेकर चलते हैं, है ना? प्रॉब्लम समझ में आ रही है? लेकिन molarity निकालने के लिए आपको यूनिट किलोग्राम्स में चाहिए होती है या ग्राम्स में चाहिए होती है। तो ऐसे क्वेश्चंस में हमेशा ध्यान रखना, you should always be looking for density. आपको हमेशा डेंसिटी वाला कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए ना। What do you mean by density? Density is nothing but mass upon volume. Density का मतलब क्या होता है? Mass upon volume, where mass की यूनिट आप ऑलवेज किलोग्राम्स में लेकर चलते हो एंड वॉल्यूम की यूनिट्स आप लीटर में ले सकते हो। अगर ऐसा यूनिट की बात करूं तो यहाँ पर वैसे तो मीटर क्यूब होना चाहिए अगर मैं ऐसा यूनिट की बात करूं, लेकिन अभी क्योंकि हम लोग टेक्निकली Solutions चैप्टर की बात कर रहे हैं तो मैं यहाँ पर लीटर लेकर चल सकता हूँ, मुझे कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो केजी पर लीटर। अब इमेजिन करो कि आप लोगों को सवाल दिया that we have water as a solvent. Imagine करो आपको वाटर एज अ सॉल्वेंट दे रखा है और वाटर की क्वांटिटी आपको दे रखी है 500 ml। अब आपको सवाल पूछा गया कि उस सब्सटेंस की molarity निकालो। अब molarity निकालने के लिए आपको सॉल्वेंट की वैल्यू किलोग्राम्स में या ग्राम्स में चाहिए, लेकिन क्वेश्चन में तो आपको ये एमएल में दे रखी है, तो ये क्वेश्चन सॉल्व कैसे होगा? तो यहाँ पर आप हमेशा ध्यान रखना, आपको सवाल के अंदर कहीं ना कहीं वाटर की डेंसिटी, जिसको रो, जिसको रो आर एच ओ से डिनोट किया जाता है, density is always denoted by rho, तो आपको इसकी डेंसिटी दे रखी होगी 1 ग्राम पर सीसी। अब बहुत सारे बच्चे डरते हैं, सर सीसी तो आपने पढ़ाया नहीं। बेटा सीसी का फुल फॉर्म होता है क्यूबिक सेंटीमीटर, या आप इसको ऐसा लिख सकते हैं सेंटीमीटर के ऊपर क्यूब। तो सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आप हमेशा अपनी किताबों में लिख लो 1 M L is always equal to 1 centimetre cube. हमेशा इस बात का ध्यान रखना, 1 एम एल हमेशा ध्यान रखना 1 सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होता है। 1 M L is always equal to 1 centimetre cube. और यहाँ पर ध्यान रखना, ये अगर ग्राम होगा तो ये एम एल होगा, अगर ये किलोग्राम होगा तो ये लीटर होगा, ठीक है। तो 1 ग्राम पर सीसी, सीसी का मतलब क्यूबिक सेंटीमीटर, या ऐसा भी दिया जा सकता है 1 ग्राम पर एम एल वन ग्राम पर एम एल ऐसा भी दिया जा सकता है, या वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ऐसा भी दिया जा सकता है। कोई चिंता वाली बात नहीं, अलग अलग तरीके होते हैं रिप्रेजेंट करने के, अलग अलग समय पर अलग अलग तरीके से सवाल पूछा जा सकता है, लेकिन घबराने वाली कोई बात नहीं है। जब कभी भी सीसी या सेंटीमीटर क्यूब दिखे आप उसको एमएल ही मानोगे, मतलब आप इसमें दिमाग नहीं लगाओगे, आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप लगाओ डेंसिटी का formula. Density is equal to what? Mass upon volume. Density कितनी दे रखी है? वन ग्राम पर एम एल। मैं डायरेक्टली इसको एम एल लिखूंगा, भले ही सवाल में सेंटीमीटर क्यूब दे रखा हो, लेकिन मैं जानता हूं कि सेंटीमीटर क्यूब और एम एल बराबर है, तो मैं उसको सीधे एम एल में लिखूंगा। मास मुझे नहीं पता, हाँ, लेकिन वॉल्यूम मुझे सवाल में 500 एम एल दे रखा है, तो एम एल से एम एल ठुचुक हो जाएगा, ये 500 इससे मल्टीप्लाई होकर सीधे बन जाएगा 500 ग्राम। तो अब आपके वाटर का मास कितना हो गया? 500 ग्राम। तो क्या अब आप इस 500 एम एल को 500 ग्राम लिखकर molarity के सॉल्यूशन, molarity के फॉर्मूले में नहीं लगा सकते? अब आप लगा सकते हो। अब ये जैसे यहाँ पर सॉल्वेंट है, कभी-कभी आपको सॉल्यूशन की वैल्यू दे रखी होगी। चलो इसको एक क्वेश्चन करके समझते हैं, molarity के कॉन्सेप्ट को एक क्वेश्चन देख के समझते हैं। अगर किसी बच्चे को नोट करना हो तो प्लीज़ आप लोग वीडियो पॉज करके लिख लीजिएगा। काफ़ी सारे बच्चे कंप्लेन करते हैं कि सर आप हमें टाइम नहीं दे रहे हो लिखने का, बट ठीक है, आप उसको लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन एक करवाता हूँ। क्वेश्चन ये है, find the molality of a 500 ml aqueous solution of 40 gram NaOH where the density of solution where the density of solution is 1.2 gram per cc। अब अगर आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है और आपको सवाल में molarity पूछी गई है, तो मेरे प्यारे बच्चों अब आप molarity कैसे सॉल्व करोगे? देखो हम लोग सब जानते हैं molarity का फॉर्मूला होता है given mass of solute upon molar mass of solute into thousand upon given mass of solvent. अब यहाँ पर सब सॉल्वेंट सॉल्यूट सबका मास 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 चल रहा है, लेकिन यहाँ पर आपका पूरा सॉल्यूशन अगेन आपको एमएल में दे रखा है और यहाँ पर आपको आपके सॉल्यूशन की डेंसिटी दे रखी है। तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप सबसे पहले एक काम करो, आप यहाँ पर लिख लो कि मेरे पास में जो गिवन मास है NaOH का, जो कि मेरा सॉल्यूट है, वो कितना है? 40 ग्राम्स, डन।
मैं जानता हूँ कि NaOH का मोलर मास कितना होता है भाई, Na का मास 23, ऑक्सीजन का मास 16 और हाइड्रोजन का मास 1, तो 12 प्लस 16 39 प्लस 1 40, यानी इसका मोलर मास और गिवन मास बराबर है। लेकिन अब बस मुझे एक चीज़ की यहाँ पर रिक्वायरमेंट है फॉर्मूले के हिसाब से, गिवन मास ऑफ सॉल्वेंट। लेकिन सॉल्वेंट का मास तभी निकलेगा जब मेरे पास में सॉल्यूशन का मास होगा, क्योंकि मेरे को पता है, मेरे को पता है कि solution is always equal to solute plus solvent, और सॉल्यूट की वैल्यू मेरे पास में 40 ग्राम आ चुकी है और सॉल्वेंट की वैल्यू मेरे को निकालनी है। लेकिन अगर मेरे पास में सॉल्यूशन की वैल्यू आ जाए ग्राम्स में तो मैं इसमें से माइनस कर दूंगा तो सॉल्वेंट की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं लगाऊंगा डेंसिटी वाला कॉन्सेप्ट। मैं यहाँ पर लिखूंगा density is equal to mass upon volume. Density मुझे दे रखी है सॉल्यूशन की 1.2 ग्राम पर एम एल। सीसी को मैंने एम एल में लिख दिया, कोई परेशानी? ठीक है। मास नहीं पता, 500 एम एल, तो एम एल एम एल तो फिट्टूस हो गया, एम एल एम एल फिट्टूस। 1.2 मल्टीप्लाई बाय 5, 12 फाइव ज़ा 60 यानी 6। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगी 600 ग्राम्स, यानी आपका सॉल्यूशन का मास कितना हो गया 600 ग्राम। मतलब वो सॉल्यूशन जो आपको लीटर्स में या एमएल में 500 एमएल दिखाई दे रहा है, जब वो ग्राम्स में आएगा तो वो 600 ग्राम हो जाएगा। तो यहाँ पर अब आप वैल्यू पुटअप कर दो, यहाँ पर अब आप वैल्यू पुटअप कर दो 600 ग्राम्स, ये इसमें से कट गया तो बच गया 560 ग्राम। तो आपका सॉल्वेंट कितना हो गया, आपका सॉल्वेंट हो गया 560 ग्राम। बस question solve, done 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 done. तो molality is equal to given mass 40, molar mass 40,000 divided by 560, ये और ये कैंसिल, 0 0 कैंसिल, 2 टू ज़ा 4, 2 एट ज़ा 16, 50, 2 वन ज़ा 2, 2 फोर ज़ा 8, 25। तो molality will become 25 upon 14, मतलब कि 14 वन ज़ा 14 एंड, uh, अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली आप ये मान के चलो, तो दिस इज द molarity. तो समझ में आया आपको डेंसिटी का कॉन्सेप्ट कैसे यूज करना है। Now you guys understand how to use the concept of density मेरे प्यारे बच्चों, पक्का? ग्रेट। चलो अब एक बात समझना, अभी मैं आपको बोर्ड पे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो बोर्ड पर इतने सारे सवाल कराना तो इम्पॉसिबल है, तो उसके लिए हम लोग डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। और डिजिटल प्लेटफॉर्म में क्या होगा, क्वेश्चन स्क्रीन पर लिखा रहेगा, हमको सिर्फ उसको सॉल्व करना है, तो हम कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाएंगे। अच्छा, मैं आप लोगों के लिए कुछ डीपीपीज भी बनवा रहा हूँ, वो डीपीपीज भी आपको मैं जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा, थोड़ा सा डिले हो गया था बट डीपीपीज आपको जल्दी मिल जाएंगी। Solid States की भी दे दूंगा, सोल्यूशन की भी दे दूंगा, ताकि आप प्रैक्टिस कर सको। So I am on to it, अपनी टीम उस पर काम कर रही है, जल्दी आप तक पहुंचा दी जाएगी। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट चीज़ की तरफ चलते हैं, that is called as mole fraction. अगला कॉन्सेप्ट जो हमें पढ़ना है that is called as mole fraction. Mole fraction denoted by X, mole fraction denoted by X. अब एक बात आज यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, इसको जिसको बोलना चाहिए स्टार बनाकर नोट कर लो। सॉल्यूशन चैप्टर अगर पढ़ना है, ये तो अपन इंट्रोडक्टरी पार्ट पढ़ रहे हैं, ये तो Class 11th का बच्चा भी पढ़ता है, ये आपको बेसिक स्टोइशियोमेट्री के अंदर आ जाएगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि जो तुम्हारा मोल फ्रैक्शन होता है, हाँ, ये हेनरी लॉ, राउल्ट्स लॉ हर जगह पर काम में आएगा। आपका ये जो मोल फ्रैक्शन होता है ये हेनरी लॉ, राउल्ट्स लॉ जैसे हर सवाल को बनाने के काम में आएगा। और जब आप लोग कोलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ोगे, यानी जब आप सोल्यूशन के हायर लेवल के तरफ चलोगे और सवाल बनाओगे, तब molarity भी काम में आएगा। तो ये दो चीज़ों पर जिसको बोलना चाहिए आपको अच्छी ग्रिप बनानी है, एक molarity और एक मोल फ्रैक्शन। तो आप हेनरी लॉ, राउल्ट्स लॉ के न्यूमेरिकल और कोलिगेटिव प्रॉपर्टी के जो चार प्रॉपर्टी पे जो न्यूमेरिकल हर साल आता है, डेफिनेटली आता है, वो आप बना लोगे बिना किसी परेशानी के। ठीक है, चलो तो मोल फ्रैक्शन की तरफ चलते हैं ना बेटा। मोल फ्रैक्शन का मतलब ये होता है कि अगर आपके पास में एक सोल्यूशन है, अगर आपके पास में एक सोल्यूशन है तो उस सोल्यूशन का कितना हिस्सा मोल वाइज, क्या बोला मैंने, कितना हिस्सा mole wise, moles wise solute का है और कितना हिस्सा moles वाइज सॉल्वेंट का है। जैसे अपन परसेंटेज निकालते हैं ना, जैसे अपन बोलते हैं कि आ, मेरे पास में 100% सोल्यूशन है और इस 100% सोल्यूशन के अंदर 40% मेरे पास में सॉल्यूट है और 60% मेरे पास में सॉल्वेंट है। तो ये वैल्यू काहे में आई, ये परसेंटेज में आई। ये फ्रैक्शन काहे में आया, ये परसेंटेज में आया। लेकिन अगर मैं मोल फ्रैक्शन की बात करूं तो मोल फ्रैक्शन में हम परसेंटेज में ना बात करते हुए सॉल्यूट के moles कितने हैं, सॉल्वेंट के moles कितने हैं, इस तरीके से बात करेंगे। ठीक है, दूसरी इंपॉर्टेंट बात आप हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि हम लोग यहाँ पर फ्रैक्शन की बात कर रहे हैं, ये हमेशा ध्यान रखना कि the mole fraction of solution, mole fraction of solution is always equal to one, is always equal to one. यानी मोल फ्रैक्शन किसी भी सॉल्यूशन का एक से ज़्यादा होगा ही नहीं, अगर हो रहा है तो आपका कैलकुलेशन गलत है। तो हमेशा ध्यान रखना कि solution is always equal to mole fraction of solute plus mole fraction of solvent. आपका जो सॉल्यूशन है वो हमेशा किसके बराबर होगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट, यानी आपके सॉल्यूट का कितना फ्रैक्शन है moles वाइज और सॉल्वेंट का कितना फ्रैक्शन है मोल वाइज। लेकिन आप लोग ये सब जानते हो कि मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूशन तो वन के बराबर होता है। तो हमेशा ध्यान रखना है कि आपके मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट और मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट का सम हमेशा वन के बराबर होना चाहिए। यानी अब आप समझ गए कि सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन डेसिमल्स में होगा zero point one, zero point zero zero one, zero point five, zero point four, zero point three, zero point two, zero point one, ऐसा कुछ होगा, और सॉल्वेंट का भी सो ऑन होगा। तो अगर आपको मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट पता है और अगर आपको मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट निकालना है तो आप वही टेक्निक यूज़ करोगे, आप वन में से मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट को माइनस कर दोगे। ठीक है, बेसिक फंडा समझ में आया। चलो अब मोल फ्रैक्शन के फॉर्मूले की तरफ चलते हैं। सबसे पहले एक स्टार बनाकर एक पॉइंट नोट कर लो। किसी भी सब्सटेंस के अगर आपको moles निकालने हैं, अगर आपको किसी भी सब्सटेंस के मोल निकालने हैं तो आपको उसका क्या पता होना चाहिए, given mass upon molar mass. I think ये बात आप सब लोगों को अब अच्छे तरीके से क्लियर हो गई होगी। चलिए, तो अगर आपको मोल फ्रैक्शन निकालना है सॉल्यूट का, तो mole fraction of solute is always equal to, formula सिखा रहा हूँ ध्यान से देखना, number of moles of solute divided by number of moles of solute plus number of moles of solvent. मतलब अगर आपके पास में एक सोल्यूशन है तो सोल्यूशन में सॉल्यूट के कितने moles हैं और सॉल्वेंट के कितने moles हैं, उन दोनों का आप सम कर लो। मतलब आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो that number of moles of solute divided by total number of moles, divided by total number of moles in solution. आपके सोल्यूशन में टोटल moles कितने हैं सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों के मिला के, तो it will give you mole fraction of solute. और सेम फॉर्मूला आपके सॉल्वेंट का हो जाएगा। अगर आपको सॉल्वेंट की वैल्यूज दे रखी है तो आप यहाँ पर बस क्या कर देंगे, ऊपर लिख देंगे number of moles of solvent divided by total number of moles in solution, total number of moles in solution. और अगर सॉल्यूट की वैल्यू दे रखी हो तो ये फॉर्मूला इस्तेमाल कर लो, और अगर आपको सॉल्यूट की वैल्यू निकालनी हो और अगर सॉल्वेंट की वैल्यू पता हो तो ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर लो। It's, it's just part of a game, आप कैसे खेलते हो उस पर डिपेंड करता है। ठीक है, हल्की फुल्की चीज़ है, कोई ज़्यादा चिंता वाली बात नहीं, कोई ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो चलो ज़रा इसको नोट कर लो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं।
करें इस पर एक न्यूमेरिकल, स्क्रीनशॉट ले लिया, करें न्यूमेरिकल, जल्दी बोलो, पक्का? ठीक है, पूरा ध्यान मेरे ऊपर है, ठीक है। कोई मेरे टकले को तो नहीं देख रहा है कि सर ने बाल कटा लिए हैं? <laughs> सर के बाल वापस आने शुरू हो गए, किसी का ध्यान मेरे सर पर तो नहीं है? दो दिन तीन दिन से सर कैप में शूट कर रहे हो, आज बिना कैप के आ गए हो। ठीक है, चलो होता है। तो मोल फ्रैक्शन के ऊपर हम लोग सवाल करते हैं। So let's write a question on mole fraction. Find the mole fraction of solute and solvent. Find the mole fraction of solute and solvent. Find the mole fraction of solute and solvent when an aqueous solution, when an aqueous solution of 40 grams NaOH and 180 grams of water are mixed together. सवाल क्या है, ध्यान से सुनना। आपको सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों के मोल फ्रैक्शन निकालने हैं। किसमें? एक एक्वस सॉल्यूशन में। एक्वस सॉल्यूशन जो कि किससे बना है? 40 ग्राम NaOH से और 180 ग्राम पानी से। यानी जब आपने 40 ग्राम NaOH में 180 ग्राम पानी मिलाया, या ऐसा बोलना चाहिए जब आपने 180 ग्राम वाटर के अंदर 40 ग्राम NaOH मिलाया तो एक सॉल्यूशन बना। इस सॉल्यूशन का मोल फ्रैक्शन कितना है वो तो ऑब्वियसली 1 के बराबर होगा, लेकिन आपको ये बताना है कि इस सॉल्यूशन में सॉल्यूट के कितने मोल हैं और सॉल्वेंट का कितना मोल फ्रैक्शन है। तो अब आप सबसे पहले क्या करोगे, आपको जो मैंने फॉर्मूला सिखाया है वो तो कुछ ऐसा है कि अगर आपको सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन निकालना है तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा number of moles of solute upon number of moles of solute plus number of moles of solvent या total number of mole in the solution. लेकिन यहाँ सर moles की वैल्यू तो कहीं से कहीं तक गिवन नहीं है, फिर क्या करें? तो, <coughs> तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको सबसे पहले moles निकालने पड़ेंगे। तो आप यहाँ पर सबसे पहले NaOH के moles निकाल लो। NaOH का गिवन मास है 40 और हम लोग सब जानते हैं NaOH का मॉलिक्यूलर मास भी होता है 40, तो NaOH के moles हो गए 1। वहीं पर अगर मैं वाटर के moles की बात करूँ तो वाटर का गिवन मास तो 180 है, लेकिन मोलर मास 18 है, यानी कि इसके moles हो गए 10। बस हो गया तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व। तो टोटल moles कितने हो गए सोल्यूशन के?
Number of moles of solute plus number of moles of solvent, तो ये हो गया ग्यारह। बस तुमने पंडित जी को क्यों मारा? <laughs> तो ये देखो सॉल्यूट के moles हो गए वन, सॉल्यूट के moles दस, सॉरी वन, और सॉल्वेंट का मोल वन, टेन प्लस वन इलेवन, यानी टोटल मोल हो गए ग्यारह। तो वन डिवाइडेड बाय ग्यारह क्या होगा भैया इसका जवाब? Zero point zero nine. Zero point zero nine will be the mole fraction of solute. तब आप मुझे बताओ मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा? बस सीधा सा हिसाब है सर, वन में से मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट को सॉल्यूट को <coughs> माइनस कर दो, <coughs> तो वन माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन, तो वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो में से अगर आपने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन माइनस करे तो ये वैल्यू होगी वन, ये बचेगा नाइन, तो ज़ीरो पॉइंट नाइन वन। तो zero point nine one is the mole fraction of what? Is the mole fraction of your solvent. एक बार अगर आंसर क्रॉस चेक करना चाहते हो तो क्रॉस चेक कर लो। Ten number of moles of sorry mole fraction of solvent निकालना है आपको, तो टेन डिवाइडेड बाई इलेवन कर लो, वही वैल्यू आएगी टेन और इलेवन पॉइंट लगा के zero nine ninety nine one carry, फिर लगाया ज़ीरो, फिर लगाया ज़ीरो, वही कुछ यही वैल्यू आएगी, नाइन्टी नाइन वन बचेगा, है ना। तो zero point nine one will be the approximate correct answer. तो आपका जवाब बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार आपको कुछ मोल फ्रैक्शंस निकालने को भी आ सकते हैं। तो गाइज आज के लेक्चर में हमने molarity और मोल फ्रैक्शन के बारे में डिस्कशन किया। अब मैं आपको अगले लेक्चर में नॉर्मेलिटी सिखा दूंगा। वैसे शायद नॉर्मेलिटी आपको एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स में नहीं है, जहाँ तक मुझे ध्यान है, लेकिन हमको सीखना पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़रूरी है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और parts per million, parts per million वैसे तो Class 11th जेई स्टूडेंट्स और नीट स्टूडेंट्स को करा दिया जाता है, आपको शायद नहीं कराया गया होगा, बट मैं पार्ट्स पर मिलियन कहाँ यूज़ होता है, कैसे होता है, वो दोनों चीज़ अच्छे तरीके से करा दूंगा। फिर हम लोग इस चैप्टर में आगे बढ़ जाएंगे हेनरी लॉ वगैरह की तरफ। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। With this we will complete the lecture. इसके आगे की बात we will do in the next class. तब तक के लिए bye bye, see you and have a great day मेरे प्यारे बच्चों।